आज जो केस हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो इस दशक का सबसे हाई प्रोफाइल और दिल दहला देने वाला केस है कई महीनों तक ये केस हर घर हर आफिस में डिसकशन का मेन मुद्धा बना रहा है इस केस में हर दिन ऐसे चौकाने वाले राज सामने आ रहे थे जो खून के रिष्टों और मानपता को शर्म सार कर रहे थे अब स्वेर्ण केप्रों रहे हुआ प्राइब कर दो रहे है वाव अप्यान्यवस्टी दाली शेट शेचेट कर दो सेंट इडियो? नेवा. थेंक्यू. एड़ाइड! दाइड मुझे आपसे कुछ बात कानी है. आपकेले. जी, तेवयानी बैनर जी? यस, आपको? रोहन, इतनी भी तमीज नहीं है, कि किसी के कमरे में आऊ तो दर्वाजा नौकर करके आणाची? Actually, तुम्हारी गलती नहीं है. हर माँ अपने बेटे को तमीज मैनूस नहीं सिखाती, तो इस दुना Don't you dare! मैं अपने माँ किलाब कुछ नहीं सुनना चाता हूँ, सब्सक्राइब? And by the way, मेरे दाद का गार. And by the way, मुझे रूम मुझे रूम मुझे रूम मुझे रूम मुझे किसी की परमिशन के ज़रत नहीं. Leave yourself alone. Dad, मुझे रूम से कुछ बात कर सकती हैं. तुम्हारी बाते हैं इंतिजार कर सकती हैं. But पार्थी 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 मेहमान हमारे इंतिजार कर सकते हैं. You're already running late. Come darling. Ma'am? Ma'am? My baby! Oh, so sweet to see you. Patrick, तुम हमेशा पुछा करते थे थे ना चंदीगर मेरी फैमली के बारे में? She's my little doll, little sister, Reena. Hello. Hello, Reena. And today, she'll be with us. I hope you don't mind. Are you kidding me? Tumhari family, Mary family. Welcome home, Reena. Thank you. Thank you. Good part, Reena, baby. You know, इतनी खुब्शूरत लर्किया आईथी ना, But you, I mean, तुमसे खुब्शूरत कोई है इने. You are so beautiful. Thank you. No, I love you. You know that now, baby. I love you so much. किसी व्यक्ती का ambitious या महत्वकांक्शी होना, उसे जिंदगी में आगे बढ़ने की या फिर कुछ कर गुजरने की प्रेड़ना देता है. लेकिन कुछ लोग अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए इस हब तक लाल्ची और स्वार्ती हो जाते हैं, कि वो रिष्टों की बली देने तक से भी नहीं परहिस करते हैं. और ये पागलपन कब उन्हें इनसान से हैवान में बदल देता है, शायद उन्हें खुद पता नहीं चलता है. कि अंचे के बलावर शायद करते हैं, अ छीड़े पुश्षिश करता हैं, को कि ढूट में इसाना नहीं, कि एच्छाओं के लिए भी आवेली देरा हैं? यह बहुत अरूरतिए विए भी में आवेली देरा? प्रपल, भूल, देए लिए। कि अर्फॉराइब से परेगाए। पड़ा भूचे भूचाए पक्नियाए ? – नहीं, कुछ नहीं है ? – भूचे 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 लाहे है? – भूचे लाहे भूचे भूचे लाही है? मैं थे कुछिस्त थो करिदी रहा है तरह जैसे कुछ आता है मैं आपको अपुरेट करता है कि सुपा के रहा है? सुझ मैं आ кад ज़िए हमने बड़े बड़े कैसिस को इसको सॉल्व करते हुए देखा है लेकिन आज कि इस कहानी में एक Constable की सतर्कता से एक बहुत बढ़ा कीस सामने आया मैं सच बोलना हूँ साब ये बंदूग मेरा नहीं साब गटर मी विला था साब हाँ सच बोलना हूँ साब मैं जोट क्यों बोलूँ गटर मेरा बंदूग नहीं साब जाँ मोगला सर लेकिन ये बताने के लिए कि इसका नाम सुरेश है और एक इसे गटर के बसमिला है कि सुबह रूस अगि सच बोल रहा हूँ कि यह फिर जूट कि मैं पूलना सब मैं सब्सक्राइब कर दिश्च बोल रहा हूँ तो इतना कांप क्यों रहा है जान से झोड़ी मारूँगा गुच्छारडडडडडडड़ तोड़ूँगा सब भूट यह जोड़ता हूं सब यह तेरी जोड़तों है ना यह यहाँ पे मत कर तो नहीं क्या लगता है पुलिस ऐसे ही राज चल दे किसी को भी टोड़ देती है आरे बहिया पुलिस जन्ता की रखशक है, रखशक नहीं को właści前 है? टीन महेने नजर थी ए, रहा है, वी तुस्ते בעट वी जन्य हां, तीन महेने यह दिन थी रह और हिए बहुत दिनों से नजर है? कहां सोता है, किसके साथ सोता है, सब हम जानते है, और वैसे भी ये, बीवी ने दिये, फूट गई तो घर में जगड़ा हो जाएगा, नाम लिया, और फोन भी आगे, अलो, थोड़ी देर हो जाएगी घर आने में, ये एक दूपट के में काम मानते हैं, करता हूं जराबाद में, ले, अब तेरा राम नम सकते है, सब, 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 माफ करें, सब, जोड़ बोला रहा, सब, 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 ये बंडु की, मेरा ही सब, रेके, मैडम ने दिया था, सब, कौँ च़िए मैडम, देवयानी मैडम्, देवयानी बlichesगाने जीत है, कौँ झीए मैडम सब? देवयानी बनरजीघ जीत है, सब, बहुत बढ़े लोगशाव्या पाज़ा का, बहुत पईसा उनके बास, ये Vision Y Advertising Company, उनके और उनके पती, Patrick Benerji के साफ, उनके पति पैटिक Benerji के साफ, उनके जुड़ बोलरा हुआ तुछ ने, ने साफ, सच बोलरा हुआ तुछ पूल रहुगा, मैं अपनी बेटी क कसम खारूं साफ, मैं सच बोलरा हुआ साफ, मैं देवयानी Benerji का ड्राइबार ह साफ, उसलिए बंदूग तुझे क्यों दे, ये बंदूग तुझे क्यों दे, अपनी बेहन रिगा, अरूरा को मारने के लिए साफ, हमार दिया, नहीं साफ, फिर जंदा है, नहीं साफ मर गए, लेकिन मैंने नहीं मारा साफ, मैंने नहीं साफ, मैंने नहीं साफ, मैंने और और राजी उसार ने मिलकर रीना की लाज को एक सुकेस में बंद किया और वाइट फिल्ड के एक सुल्सानी इलागे में जाकर जला दिये साथ बेढ़ जा, पूरी कहानी बता चाथ चाथ अगर सुरेश की माने तो देवयानी का दोस्त राजीव खुराना जया नगर के होटेल हिल विव में रूका था और देवयानी भी जया नगर के मार्टिन बिल्डिंग में अपने पती बैट्रिक बैणर जी के साथ रह रहे है और सर सोचने लिए बात ये है कि ये राजीव खुराना बैंग दूरू तभी क्यों आता है जब पैट्रिक शहर मिनाव अब यह तो वही बता सकता है एक काम करो, होटेल हिल विव से इस राजीव खुराना की सारी डीटेल्स निकाल देखा लेगा सर्फ वर्मन सर्फ आप ये सर्फ, हाँ कैं आप यू? हमें राजीव खुराना की बुगिंग डिटेल्स हेए एक मिन्ट सर्फ कियो सर्फ अ ये है राजीव खुराना की बुगिंग डेटेल्स सर्फ इस दिल्ली के जीकेवन में रहता है और इस मेडर से पहले अकसर इस उटल में आगर उपता था इह इस मार्टन बिल्डिंग काना पता करने आज अगे साप लिए जा अगे यह जा अगे साप लिए और आगे सौ मेंटर की दुरी पे है यह थैंकी अ कॉ कमाल है, देविया नी अपने इस फ्रेंड को अपने घर से इतने पास वाले होटल पे रुकुआती थी और वो भी तभी आता था जब पैट्रिक शेर में नहीं होता है सर यह फ्रेंड कुछ जादे स्पेशल लगता है वो सकता है कि देविया नी नहीं चाहती थी के राजी उखुराना को कोई भी उसकी बिल्डिंग में देखे और होटल घर से इतना पास होने की वाज़े से उससे आसानी से मिल भी पती है सर मैंने पता किया यह शुरेश सच बोल ला था यह द्यव्यानी और पैट्रिक ब्रेर जी ज्यादा तरह अपने घर में नहीं बल्कि अब्रॉट में रहते है इस वक्त भी दोना अब्रॉट में हैं सर शायद सोसाइटी की एज़े मीटिंग लिए वापस आए सोसाइटी की एज़े मीटिंग के लिए अबरॉट सिको होना था है सर यह लोग कुछ जादे पर्टिकुलर हैं समाम लों लो आज तक कभी भी इन्होंने सोसाइटी की मिटिंग मिसने की है चलो अगर वह लोग आते हैं तो हमारा लग और उनका बैड लग चोविस घंटेक आदमी उनके घर पे निगराने के लिए खोर वो जैसे आते हैं मुझे बतावा सर यह राजीव खुराना के एरलाइन्स डिटेल्स हैं सर वह कही बार वेंगलोर आचुका है दो बार तो देवयानी खुद उसके साथ थी एक बार देवयानी ने अपनी सिद बदला कर उसके पास के सिद्धी थी इस राजीव खुराना के दर्शन भी करने ही पढ़ाई है उठा के लाओ इसको दिन ली से साथ सर एट्विल पुलिस ने कंफर्म किया है कि 22 मही 2012 को उन्हें एक औरत की लाश मिली थी वह स्मॉटम से पता चला है कि उसकी मौत तकरीबान एक मेने पहले हुई थी आइमियों को 22 से 24 अपरेल के असपास जल्दी बैक जल्दी बैक यह बहुल दे बहुल दे मैंने जाएं को बहुत बद्बोर लगता अज़ी किसे नमार रहा हो जानौर फेका है जाए जाए दली लेगिया मतलब सुरेश सही बोल रहा था वर्मन वाइफरी जाए और चेक करो को किसा हुआ हुआ वर्मन Sir, मैंने वाइट फुलिशेशन में पता किया Sir, उन्हें वो बॉड़ी एक सूटकेस के अंदर मिली थी और पूरी तरह से जली उली थी आलेकर उनके पास उस बॉड़ी की हड़ियां और उस जलेवे सूटकेस का फ्रेम है सुरेश के स्ट्रेटमेंट से पता करो वो वो बैग उसने कहां से खरीदा था वो गाड़ी कहां से नहीं थी जो टीम दिल्ली बेजी थी उनसे कुछ पता चला नहीं सर, किलाल दो कुछ पता नहीं चला Hello Sir, Devyani and Patrick Benner Ji, आभी अभी पहुंच आए Okay, very good Okay Sir, Devyani and Patrick Benner Ji, दोनों इंडिया वापस आगा है Very good Sir, कभी-कभी अंधेरे में तीर परफेक्ट निशाने पे लगता है Sir, सुरेश के हरकतों से हमारे उस कॉंस्टेबल को उस पर शक हुआ और फिर उसने उससे पगड लिया और आपका तीन मेने वाला दाफ तीन मेने की बास सुनकर उसने तीन सार पुराने वाली स्टोरी अपने आपकल दी वर्मन सच जूठ की मूटी परत के नीचे दबा होता है आसानी से बाहर नहीं आता हो सकता है कि ये सुरेश छुड बोल रहा हो और उसी ने लीना को मार दिया हो ये भी आहीचित कि ढ़ैयनी ka सच्च शूरेश के सच से अलग हो और बेammed LSP सोच के तेखो इतना बड़े बरिवार की लड़की है गायप हो जाते है उसका मुझर हो जाता है किसी को कुछ नहीं पता है यह जो सकता है कि देविया ले ने किसी पुलिस स्टेशन में उसके मिसिंगम्रें लिखवाई और उसे पता भी ना हो कि सुरेज रिना को मार चुका है हो सकता है यह डार्लिंग, हाथ सुभी ही आई भै AGM मीटिंगे, you know, Patrick is so particular about all this thing आना ही पड़ा यह, next week, next week I think we are going back to US यह, sure even I want to meet you, yeah one second, one second, yeah yeah, yeah, yeah one second, I'll call you back Livyani ji, yes मैं कोरा मंगला पुलिस से पीसी वर्मन, आपकी बैंन रिना आरोरा के बारे कुछ पूस्ताश कानी है रिना यह नही रहती, हो उस्ताश मेरती माफ कीजेगा लेकिन शाहद आपको पता नहीं है हमें खबर मिलिये कि तीन साल प्ले रीना का मदर हो गया है वाट? रीना का मदर? अर्यों सीरिस? रीना का मदर? अगर यह सच है तो यह जरूर ओ मैंगाड यह जरूर ओहर निकिया होगा यह से अरका इसका काम है अर्यों आपको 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 अरे साथ भी पुलिशेंज दोना होगा कुछ बयान लेने आपसे आपको इंफर्म माइ हस्बन पेट्रिक आपके. सर, आइए. बैठी. थेंक्यो. मुझे लगा था आप पुलिस टेशन आने से इंकार करदेंगी. आप में आप जैसे हाइप्रोफाइल लोगोंको नाम से बहुत प्यार होता है. आप मेरे लिए, मेरे नाम से जादा मेरी पहन इंपॉर्टेंट है. राइट. तो कहा है आपकी महन? रीना अरोरा? आप मेरे लिए. चाहतक मुझे पता है वो युएस में है. पर एक दो घंटे पहले आपके ओफिसर ने बताया के तीन साल पेर उसका मार्डर हो चुका? सर आप आइसे नहीं जा साथ अंदर सर... पर दी, और राइट? पर जाँ सेट पर दी, अजय हो? तुम कीखो? यहने कुछ कहाता है नहीं तिक हा? How dare you, inspector. How dare you get my wife here? यहाँ आपकी मेरी पहुच कहाता है. तुमारे जितने यह स्नियर ओपिसेज थे नो, or politicians, वा पॉलिटेशन सब को जानता हूंने. संगगया है तुम? लेजी, पानी पीजिया, इह ख्रीजी? पानी पीने से सहथ भी अच्छी रहती है और दिमाग भी ठंडा रहती है दिव्याने जी, अब पुलिस के आप से कुछ जाती दुश्मनी तो हैं, और ना ही आमे कोछ अपने में आया था कि आपकी बहन का कतल होगया आमने कुछ सबूत मिले हैं, इसलिए आपसे पूष्टाज करना चाहते हैं और अपर आपकी बहन जिन्दा है, युएस में है, तो मेरी तसल्ली के लिए एक बार उससे बात करवा दीजे, कॉल पे, वीडियो कॉल पे, जैसे आप चाहें इसके लिए इन्हें यहां लाने की ज़ुरद नहीं थी, पेभी, फोन निकालो, रीना को फोन लगाओ, और बात कराओ ऑफिसर के I said पेभी, रीना को फोन लगाओ, ऑफिसर के बात कराओ, हरे इनके पास बेकार का टाइम होगा, हमारे पास नहीं है Ghoa जाना है, अभी तक ट्रेकिंग नहीं होगा, बहुत काम है, कमाँ, कमाँ I'm sorry Mr. Banner जी, मुझे नहीं लगता है, आप Ghoa की फ्लाइट कैच कर पाएंगा दिवेली जी से कुछ सवाल जवाब के लिए उनको कस्टडी में लेना होगा अब बताईए अब बताईए आपने रीना अरोरा को क्यो मारा है Have you lost your mind officer? Rina Arora मेरी छोटी बहन थी, मैं अच्छी बहन थी? हमारे बास कुछ सबूत है जो यह कहते है कि आप ही ने रीना अरोरा को मारा है Really? इसा कौन सबूतर जो यह कहता है कि मैंने मेरी बहन का खून किया है जल मी आपका ड्राइवर सूरेश उसने सब कुछ बता दिया क्या हुआ? आपने कभी सोचा नहीं होगा न कि आपका राजदार हमें मिल जाएगा और आपका राज कभी राज नहीं रहेगा शौक लगा? यह, I'm shocked Really सूरेश मैं यह नहीं जानती कि सूरेश ने आपको मेरे बारे में क्या का लेकिन इतना जरूर कह सकती हूं कि वो किसी और को बचाने के लिए मुझे फसारा है अच्छा किसे बचाने के लिए? रोहन पेट्रिक का बेटा मैं स्टेप सन आपका सौतेला बेटा आपकी बेहन को क्यों मारे? विकोज अच्छा दा अपैर चादा था दोनों का विच आई निलिक मैंने रीना को बहुत संझाने की कोशिश के थे लिकीन वह मेरी नही पूरती थे लिकिन वह नहीं सुमती थे और अफ्टर ओल, रोहन इस रोहन, वो कैसे बरदाष्ट करता के रीना ने उसे डंप कर दिया, इसलिए उसने उसे मार डाला, और मैं, मैं अब तक की यह समझती रहे के, मेरी बहिंट युएस में, सेफ है, कि अडेरी और यहें, इसलिए रही के विखिए, लिएस ओका यहां, छुटा विखिए, प्लात है, इसलिए इसलिए, इसलिए में, क्योंकि जब वे उसे बनाइश जारी थी, तो आपना यहां पाराइब केस्साइश, तो अट्रवा है, सूर्ट विख अछिए आसे, सब विख इसका दिल करेगा, अब मुझे कॉल करेगी. आई विश्च ओफिसर मैंने उसे उस्पेस नहीं दिया होता. आई शुड़े हो कॉल्ड़ाओ, तु यह दे नहीं होता. जी सर, मैंने वने कस्टड़ी मिलिया है. नहीं सर, सबूत इकठे कर रहा हूं. नहीं हमने उन पर कोई प्रश्र नहीं डाला है. नॉर्मल पूस्टाश, उसके ड्राइवर्से क्लूज मिलें सर. ओकी. जैन सर. हाई प्रोफाइल केसिस. तीन साल पुराने अपराद की कुछ कड़ियां खुलनी तो शुरू हुई थी. लेकिन फिर और ज्यादा उलज गई. पुलिस इस बात का दावा बिलकुल नहीं कर पा रही थी कि असली अपरादी कौन था. सुरेश ने देव्यानी का नाम लिया था. और देव्यानी अपने सौतेले बेटे रोहन की तरफ उंगली उठा रही थी. दूसरी तरफ पुलिस दिल्ली में रहने वाले राजीव खुराना के बारे में भी पता कर रही थी. आखिर उसका इस सबसे क्या रिष्टा था. एक लड़की तीन साल से गायब थी और उसे ढूनने वाला कोई भी नहीं. देव्यानी जो की रीना की बेहन थी वो ये मानकर कैसे बैट गई कि रीना तीन साल से यूएस में है. सवाल कई थे और इनमें सबसे बड़ा सवाल ये था कि आखिर रीना अरोडा को क्यों मारा गया. केस हाई प्रफाइल था, काफी पुराना था लेकिन पुलिस इन्वेस्टिगेशन में कोई कसर नहीं छोड रही थी. अरे सुनो, ये सर्, ये राजिव खुराना कहा मिलेंगे, इनका गर तो लॉक है, यहां नहीं होंगे तो शायद अपने ओफिस में होंगे, उनके ओफिस का अड्रस है, हाँ सर् कि अगए, आजिव गाड़ बुलाओ, ये सर्, राजिव कुराना कहा है, बदानी साब, आप इसको जरू से बन है, उनकी फेमिली कहा है, उनका बड़ा भाई है, राकेश कुराना, उनका अपिस बील्डिंग पे, कॉन से फ्लोर में, ये उपर वाल फ्लोर, इस महने के एं तक सारा टार्गेट पूरा होना चाहिए और मिस्टर रकेश कुराना जी मैं राजीव कुरानक है जी किसी ने मुझे बताया कि वो लाश्पतनगर में हमारी चाचा है पन्नालान उनके घर में है लाश्पतनगर में कहां पन्नाला आप हो जी राजीव कुरानक आए सर मैं ने कुछ लोगों से ऐसे उधार लिये थे इसलिए मैं छेप रहा था पुलिस वालों के साथ पकड़ पकड़ाई कहलता है रहा सिर्फ इस वज़े से इसलिए बहुत डर गया था असली जासे तुझे यह पढ़के लगे गया यह है तेरे बैंगनूरू के होटल हिल व्यू और एरलाइन के रिकॉर्स देख अब जूट बोलने से कोई फाइदा नहीं है यह बातों तू समझे गया होगा सर सर बता दिव्यानियू कैसे जानता है सिर्फ दोस्त है या चक्कर चल रहा है दोनों में सर्थ वो मेरी दोस्त नहीं है मेरी पत्नी है I mean पत्नी थी हमारा डाइवर्स हो गया है रिना रोरा को तू नहीं मारा है ना कुछ चाय टंडा मंगा है आपके लिए ब्लैक कॉफी विदाउट शुकर वैसे आपका एक और राजदार हमारे हाथ लग गया स्पेशल फ्रेंड He's not special friend He's my ex-husband Patrick knows about it Hmm लेकि आपको यह नहीं बता कि इसने पुलिस के आगे गन्फेश कर लिया है कि आप ही ने रिना मारने के लिए इससे कहा था And you trust him I thought you are very intelligent officer Anyways मेरा और राजीव का डिवर्स बहुत अगली डिवर्स हुआ हम दोनों की कभी पती ने रोज लड़ाई जगड़े And Dirty things He was a loser और ये बात वो एक्सेप्ट ने कर रहा था और वो ये भी एक्सेप्ट ने कर रहा था कि मैं पेट्रिक के साथ खुश हूँ वो हमें खुश देख ही ने सकता था तो अब इस ने जब उसे मौका मिला है तो मुझे बदनाम करने के लिए कुछ भी का सकता है लगता है मैडम ने बहुत सारे दुश्मन बना रख्यों तो ले अपका ड्राइवर और अब यह अपका एक्स पती यह राइड ओफिसर जब इंसान के पास कामया भी और पैसा बहुत आ जाता है तो दुश्मन भी अपने आप बढ़ जाते है I'm sure Rajiv ने ही पैसे दी होगे सुरेश को मुझे फसाने के लिए और वो दोनों ने मिलके रीना को मार दिया और मैं मैं अपनी डॉल सिस्टर की फोन का वेट ही करते है यह सोचके के इसका मूद ठीक हो जाएगा और वो मुझे जल्दी फोन करेंगे But she didn't call me She never called अगर आपका ड्रामा खतम हो गया हो पर जरा यह भी देख लीजे यह पिछले एक साल के आपके और राजीव के मीटिंग के रेकॉर्ड्स है वोगी तब जब पेट्रिक शेहर में नहीं होते हैं So what? इससे यह साबी थोड़ी न होता है कि रीना का खोन मैंने किया देश की जानी मानी एड़टाइजिंग एजिंसी की सी-यो और पेज़त्री पार्टीज की शान कही जाने वाली देव्यानी बैनर जी की गिरफतारी की खबर आग की तरह फैल रही थी हर कोई यही जानना चाहता था कि क्या देव्यानी बैनर जी जैसी प्रतिष्ठित और सभ्य महिला अपनी ही बेहन के कतल में शामिल हो सकती है कि अध्यव लड़ी ऐसे दोनों के बैन से लगता है कि रिड़ा का खून दी दया नहीं नहीं किया थैं एक्स्क्योज मी हमें मिसल बैनर जी से मिला है अब उनसे नहीं मिल सकता सॉर्य कि अपने लोयर लेकिया हूँ अरे कहिए लिए उससे कुछ देखे आप ऐसा नहीं कर सते हैं आप किसी अंडर ट्रायल को उनके वखिल से मिलने से माना नहीं कर सकते हैं बाहर मीडा भी बड़ी पड़ी हैं अगर कानून तोड़ा तो आपके सीनर सापे किलाब खारव ही भी कर में फोर्स नहीं कर सकता हैं यह से नहीं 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 यार नहीं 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 नही तुमने कोई औप्शेन हे नहीं छोड़ा? अभी एक फोन आएगा तुम्हें. त्यांक्यू प्रेश्ट्र पेनर्जी. उठाएगे. इस रिडिकलास सार. अभी एसे कैसे? अभी लेंड लाइन का फोन बजेगा उठाना मदी. और मिस्टर बैनर जी और उनके वकील साब को जरा बाहर का रास्ता दिखाऊ. तो खड़े खड़े थक गए होंगा. अक्ष्मियू. ओके साब, प्लीज. नहीं आए क्या मतलब है? यह इन का नहीं? अरे नहीं? नहीं, आई आप. सर. अबर मन कोई अच्छी ख़बर सुनाना. मेरे सीनियर्स पेट्रिक और मीडिया ने दिमाग किद्धाई कर रखी. सर अच्छी ख़बर यह है. सर, सुरेस ने जिस सेकेंड कार डीलर से कार खरी दी थी. और जहां से उसने वो सूटकेस लिया था. सर, उन दोनों का ही पता चल गया. इन्फ्रेक्ट सर वो दोनों अभी पुलिस टेशन में ही है. और दोनों का यही कहना है कि सुरेस ने मडर के एक दो दिन पहले उनसे वो कार और सूटकेस खरी दा था. बलाओ दोनों. कौन सा चर्ण प्राश खाता है? तीन साल बहे उसने उससे सामान खरीदा. तुम्झे अभी तक याद है? पुलिस से जुट बोल रहा है? नहीं साप. जुट नहीं बोल रहा हूँ. वो बार-बार अपने पीछे टटोल रहा था. मुझे लगा घुडा चिपा रख है. तुमने देखे थी बंदू उसके पास? हाँ सार. जा सकती हो तुमना? सरफ, अब देवयानी मैडम गा फिर से इंटर्व्यू लेते हैं. शायद अब साचुगल दे. आपकी ब्लेक कफी. बिनाउट शुगा है. वो आपका स्टार काफे जहां से आप यूजुली ओर्डर करती है, वो तो बड़ा दूर था. कि इनों ने यही से बनवा दी. बड़ अच्छी आप भी सकती हैं. अब आप सोचिए कि आपका फेवरेट काफे हम पता लगा सकते हैं, तो हम यह भी पता लगा सकते हैं कि आपने मडर कैसे किया. अब सर प्लीज, नोट अगें. देवयानी जी, मेरी माह कहते थी कि कुछ लोग जूट को बार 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 बड़ी इंटेंसिटी से बोलते हैं, तो सच लगने लगता है. मेरे करियर में भी कई सारे ऐसे क्रिमिनल्स मिलें, जल्दी से कोई नहीं बोलता है. लेकिन सबका अपना अपना ताइम होदा तूटने का. आप बताएगे. आप किना टाम लेंगी? ऑफिसर, I'm really very tired. मुझे ऐसे रहने की आदत नहीं है. मैं सिर्फ अपनी बेहन को एक अच्छा फ्यूचर देना चाहती थी. And you seriously think, कि इस सब कुछ मैंने किया होगा? मुझे फ्रेम किया जा रहा है. रोहन के इशारे पर राजी वर सुरेश दोनों मिलकर मुझे फ्रेम कर रहे है. Why don't you understand? फिर से रोहन. चलिए. मैं मान लेता हूँ के लीना ने रोहन से ब्रेक अप किया और रोहन ने बदले में उसे मार दिया. मुझे ये समझाए है कि इतनी सारी प्लानिंग करके रोहन आपको क्यों पजा रहा है? Because he hates me. उसे मैं बिलकुल पसंद नही हूँ. उसे लगता है कि उसकी लाइफ में जितनी प्रॉब्लम है सर्फ मेरी वज़द से हो रही है. What the hell dad? आप सर्फ तीम महिने से उस दिव्यानी को जानते हैं. और आपने उसके शादी करने का डिसिजन ले लिया? तो इसमें बुराइक है? नहीं डैड, मैं अपको से शादी करने नहीं दूँगा. रोवन, डोन इंडर फे.. What the hell dad? आप सर्फ तीम महिने से उस दिव्यानी को जानते हैं. और आपने उसके शादी करने का डिसिजन ले लिया? तो इसमें बुराइक है? बुराइक? डैड, बुराइक है? इसे जदा बुरा और क्या होगा? नहीं डैड, मैं आपको से शादी करने नहीं दूँगा. रोवन, डोन इंडर फे.. रोवन, डोन इंडर फे.. हाई.. हाई, बिटा.. वोज अश्यादा, ओके.. मैं तुम्हारा कोई बेटा बेटा नहीं। और जो तुम्ही इस सपना देख रही हो ना? इस खर में आने का और इंसे शादी करने का? बुल जाओ वो कभी नहीं चाहता था कि मेरी और पेट्रिक की शादी हो और शादी होने के बाद तो ये एच्समी मोर वो ऐसा कोई मौका नहीं छोड़ता के जहां वो मुझे जिल्लत कर सके और 2005 में जब मेरी बेहन रीना हमारे साथ रहने आई तो उसने रीना को टार्गेट किया अपने प्यार के जाल में फसाया ताकि वो मेरा इंसल्ट करने वो मुझे हट कर सके तो आप रोहन और रिणा के रिष्टे के खिलाफ इसलिए थी तो कि रूहन आपको बसंद ने करता नो बेकर इस लूजर लूजर नमबर वन वो ना खुद खुश रहता है ना किसी को खुश रहने देता है रिना से प्यार का नाटक भी वो इसलिए कर रा था ताकि वो मुझे टॉचर कर सके I never thought कि वो रिना को माड़ाबे का रहन मैनद जी आपका रहन मैनद जी आपको आपको पुलिशे से जलना हूँ देवयानी का एकस-हस्बन राजीव और देवयानी का ड्राइवर सुरेश बार बार यही कह रहे थे कि देवियानी नहीं रीना का खून किया है और देवियानी अपने बयान पर अड़ी हुई थी कि ये सब कुछ रोहन के इशारे पर हो रहा है लेकिन इन में से किसी के भी खिलाफ पुलिस के हाथ कोई सुबूत नहीं लगा था और सिफ दो लोहों के बयान पर वो देवियानी को गुनेगार नहीं मान सकते थे तो आपके इसाब से रोहन एक लूजर लेकिन उसके पिता पैटरिक बैनर जी वह तो बहुत बड़े बिजनेसमें है तो बहुत पैसा भी है यह यह राइट पैटरिक के पास बहुत पैसा है लेकिन माबाप के पैसे पर और माबाप के नाम के दम पर इंसान कितना आगे बढ़ सकता है खुद भी तो महनत करनी होती है ना लेकिन रोहन यह बात नहीं समझता आप सिना प्रोहन मैं तुम्हे जितना सपोर्ट कर सकता था उतना किया यह यह ना चाल अनीमोर बच्चे नहीं हो तुम मेरे ख्याल से अपना खर्चा कुद उठा सकते हो कर दो कमाँ डाड आपका कुण उह यह इस अपका कुण हूँ इस शेराट दियने तरुम्हें जाजिकर नहीं हुआ कि अपर अप्राइब शाडिकर भाए बात में देव्यानि को लाने के सुरूरत नहीं है तुम नेरे बेटे हो एक तुम नेरे बेटे हो नाट का और वो अरत लाइफ की हैपिनेस और स्टॉप भी मोश्टर रामाना हूँ अमेजिंग दाद, एक्स्पेक्टेट जब युसके बिजनेस में लॉस होता है या जब युँ वह फेलियर होता है युज़ ब्लेम्स में पेट्रिक उसे समझानी की बहुत कोशिश करते है लिकी वो नहीं समझता सर, रोवन आँगे सर, सर, प्ली सेल में वन थिंग ये ये रिना की न्यूस कि उसका मुर्डर हो गया है, वो मर चुकी है ये जूट हैने, सर मुर्डर तो हुआ है उसका और ये भी उसकता है कि किसी और ने मारा हुँ किसने? तुमने वाट? अब मुश सर, मै रिना को क्यो मारूंगा? मैं तो रिना से बहुत प्यार करता था हमारी अंगेजमेंट हो चुकी थी, शादी होने वाली थी, और आप ओ माइ गॉड़ तो ये सब मेरे डैड की कहने बर कर रहे है ना? ताकि वो उस औरत से चुड़कारा पा सकें और मुझे इस सब में भसा सकें मताये सर, मुझे इस सब में भसाने के लिए, मेरे डैड ने आपको कितने पैसे दिये? अतना ही मुझे खोलो जितना पूछा जाए अगर दुबारा ये रिश्वत की बात की ना सीदा अंदर डाल दूँगा यह सब अपने अपने कहानियां बूल रहे हैं हमें कहानियों में नहीं सच में इंट्रेस्ट हैं अब अगर मुझे खोलना तो सिर्फ सच बूलने के लिए पड़ जब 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 पहली बार मेंने रिना को लिफती थी रिक्षा अगरा सबस्क्राइब है आप अपने कर लो दो दो करता है अब यह कोई पात में इना मैंच्छ कर लोंगी डोंट वरी नहा घरी जा रहा हूं जब जब आप आप कि दो में यहुआ पहुआँ पर भी एक लगाफ कर था, in 너 aan को तो अपनो आपकотриं प्रना जाता पर अपने दायट की तरह एक आडवरडाइजग अजन्सी को नुगाफ़ येस्ट थोच की की तरह सूंस्सेशुल बन सेुगा है आप्टाइजिंग की फिल्ड में काफी स्कोप है या इस बहुत पैसा है इम ग्लेमर टूब ऐसे तुम्हारे बारे में कुछ जाधा जानता नियुक्ष बता हो मेरे बारे में जानने के लिए कुछ खास है ही नहीं चंडीगर में पलीबडी हुं और देवयानी देवयानी की छोटी बेहन हुँ बस एट आथ अल तु यह राज जानने के लिए तुमने लीना से बार काना टिकी है नहीं सर्ण I was genuinely in love with her I was really love her बहुत प्यार करता था वो वो दिव्यानी जैसे बिलकुल नहीं थी बहुत इस सिंपल और इनुसें लड़की थी और ना चाहते हैं भी मुझे उससे प्यार हो गया था लेकिन कभी भी मुझे उसने पास के बारे में या चंडीकड में अपनी फैमिली के बारे में नहीं बताया इन फैक बो तो दिव्यानी से भी प्यार से कभी बात करती नहीं थी जब मैंने इस बारे में उससे पूछा तो all she said is कि दिव्यानी से उसकी बड़ी भेन है कभी भी भी दिव्यानी ने बड़ी भेन की रिस्पॉंसबिलिटीज नहीं नहीं भाई और फिर वो कुछ दिनों के बाद अपने कॉलेज की पास ओले पीजी में शिफ्ट ही तब हम बहुत मिलने लगे एक दूसरे के काफी करीब आगए और और वी वर डेटिंग इचे तर Xar in 2009, जब हम मुवी देखने जा रहे थे God...How can you be so money? Hela what...what's wrong with you? I told you all..So naughty you are. You're naughty. Oh...laghily na. I'm sorry. I'm sorry, I'm.. प्रणारी जोगे, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुछ पर हाथ लेकि हाँ? तो नहीं रहे बेल कि अगर मैंने अपना मुछ दिया ना तो यह जो जूटी शानो शौकत यह पैसा है ना? अब कुछ खता हो जाएगा, याद रखना! अब अरे, वाच्त था हंग हंगामा, I mean, what happened? नहीं दाली, मेरी बहन को बाते बनाने का बहत शुक है कैसी बाते? यह जो सम्टिंग, I caught Rina and Rohan red-handed बहते हैं किसिंग इच अदर इन दे कार क्या तुम्हे पता था कि दोनों का अफैर चल रहा है? नहीं, रोन ने वैसे कुछ बताया नहीं पर अगर रिना और रोन एक दुस्रे से प्यार करते हैं तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? मुझे प्रॉब्लम है! यह प्रॉब्लम मत रहा है Okay I'm just इस सारा ड्रामा जितना चल्दी हो सके अफंद हो जानाजी I hope I'm clear Understood? इस तोट तुम यहां क्या कर रही हो? तुझ क्या लगा? तुए सारे पैत्रे करीगे और में डर जाओंगी? हा? इमत भूब्लम जिस जगह पे तु खड़ी है ना मेरी बदॉलत से है पूरी दुनिया को अपनी उंबलियों पे ना चातियू मैं ऐसे ही नहीं पहुची मैं यहां और तुम मुझे ब्लाकमेल करने चली थी फेजूंगी वापस उस भूख मारी किन दुनिया में यह शहर की शानों शुकत भूल जाएगी समझी? अगर मैं अपने वादे से मुकर जाओंगी ना तो कोई नहीं पालेगा तुमें अफ देख रहे न तुम्हे ओ की जरौद से साधा कर रहू है अपने बडीबें की बात नहीं अजनी तो यह सब तुम्हें रहना ने बताया तब तो यह भी बताय होगा कि वो तुस गर लेकर ब्लेकमील कर रहे था सर दिवयानी को डर था कहीं उसका राश करेंट आजाये कौन सा राश ? कहीं कि रीना डेवयानी की बेहन यही रीना डेवयानी की बेटी थी इस केस मे इतना पेचीदा मोड आएगा यह पुलिस ने भी नहीं सोचा था को गुबरा करने के लिए जूट बोल रहा था या फिर ये सब कुछ सच था क्या रीना सच में देवियानी की बेहन नहीं बल्कि उसकी बेटी थी और अगर ये सच था तो एक माँ दुनिया के सामने अपनी बेटी को बेहन बना कर क्यों रख रही थी और भला वह उसकी जान क् पिता कौन था किस तरह की फैमली थी ये जहां परिवार के लोग एक दूसरे पर आरोप लगा रहे थे और जो मासुम मारी गई थी तीन साल तक उसकी किसी ने खबर तक नहीं ली थी और क्या-क्या राज सामने आने आने वाले थे ये जानने के लिए देखिए इस केस का अब मैं आनूप सोनी आप से विदा लेता हूं फिर मुलाकात होगी तब तक अपना और अपने परिवार का खाल रखें और देखते रहें क्राइम पेट्रोल डायल एक शून निशून सबक एक को सीख हम सबको जय है कर दो सारी ज़ जाओ हम सबक्राइब एक कर दो सारी बाले पर कर दो मैं सबक्राइब पर से पिर अपने खाले आपले ज़िट्सम्टरूल